हलो स्टुडिंट्स इस वीडियो में हम लोग बातकरने वाले हैं जो कि Electrostatics पे फूर्स वीडियो है इसमें हम बातकरने से हमाले है कि किसी चार्ज से का πार्टिकल का posts अगर G aimeh तो किस तर से होगा चार्ज पार्टिकल in uniform electric field इसके अलावा हम लोग electric field lines के बारे में पढ़ेंगे properties of electric field lines और obviously इन सारी चीजों पर concepts पर हम लोग कुछ problems भी करेंगे तो 3-4 problems 5 problems हम लोग करेंगे first topic which is motion of charge particle inside uniform electric field और इसके अलावा जो होगा हम कुछ एक problems करेंगे 2-3 problems 2 problems के आसपास करेंगे electric field lines की properties के ऊपर last video में हम लोगों ने जो किया था last video में हम electric field पे गए थे electric field को define किया था और electric field के result निकाले थे certain type of charge distribution की वज़े से अब उस discussion को हम लोग बीच के लिए थोड़ा पास दे रहे हैं फिर से जो है यहाँ पे नए topic में घुस रहे हैं field line पढ़ेंगे फिर flux पढ़ेंगे और flux के बाद फिर से गौस लोग और गौस लोग के बाद फिर से हम लोग electric field निकालने पर आ जाएंगे दूसरे तरीके से तो यह थोड़ा सा non-linear सीधे सीधे चलके एक ही टाइप की topic नहीं करने वाला तरीका होगा वट हम लोग इस तरह से कर रहे हैं तो इस वीडियो में चलिए start करते हैं हम लोग पहला discussion जो हमारा होगा वह होगा motion of charge particle inside a uniform electric field ठीक है चलिए start करते हैं topic motion of charge particle under uniform electric field कोई particle है चार्ज पार्टिकल जिस पे चार्ज क्यूँ है वो अगर e-vector की uniform electric field के अंदर रखा हुआ है तो उस पे एक electrostatic force लग जाएगा that is equal to q times e-vector अच्छा इसमें अगर e-vector is uniform that means force लग रहा है that is also uniform है अब uniform force के अंडर किसी भी पार्टिकल का जो motion होता है उसको हम अलग तरीके से क्यों पढ़ें क्यों समझें जब एक बार हम अल्रेडी पढ़ चुके हैं यह example सबने किया हुआ है कि motion of motion of a particle या motion of a projectile under gravitational force ग्राविटेशन जब हम लोग पढ़ते हैं projectile motion पढ़ते हैं और दूसरा example समझ लो यहां पर भी वही चीज़ है तो इस तरह के problems को solve करने के लिए बहुत तरह के जो problems होंगे वह simple हम similarity से या analogy से ही solve कर लिया करेंगे हैं जो result हम लोग already निकाल चुके हैं projectile motion के लिए वो उनका use कर लेंगे because projectile motion में भी क्या होता है एक particle है of mass m उस पे force लगते रहता है mg का और चुकी acceleration due to gravity अर्थ की surface के आसपास में तो change करती नहीं है तो mg भी कैसा है एक uniform force है uniform मतलब magnitude और direction सब कुछ सेम है similar यहां पे भी कहानी हो रही है कि qe force जो लग रहा है electrostatic force अगर e vector constant हो गया तो qe force भी कैसा लगेगा uniform लगेगा तो इन दोनों के motions में बिलकुल analogy हो जाएगी और उस analogy को हम लोग अगर problems के level पे देखें तो दो तरह के problems हो सकते हैं जहां पर यह given भी हो और नहीं भी given हो तो भी values से आपको idea लग जाएगा कि यह चीज़ अज्यूम करने पड़ेगी case 1 जहां पर कोई gravitational force नहीं हो ठीक है तो जहां पर कोई gravitational force नहीं होगा या तो question बता रहा है या तो question के data के हिसाप से हमें पता लग रहा है कि उसका कोई use नहीं हमें करना है ठीक है answer options से पता लग रहा है तो इस तरह के cases में जहां पर कोई gravitational force नहीं है सरफ एक ही force लग रहा है electrostatic force which is QE तो net force equal to newton second law से लिख सकते हैं net force equal to mass into acceleration तो यहां पर हमारे पास acceleration आगे कितना QE vector by M अच्छा अब इसको problem solve करने के इसाप से कैसे सोचो जैसे acceleration due to gravity अगर सिर्फ gravitational force लगता है तो particle का acceleration कितना होता है acceleration due to gravity जी के बराबर तो यहां पर क्या है कि सिर्फ और सिर्फ electrostatic force लग रहा है तो जो acceleration है उसको मान लो कि नई तरह की एक gravitational acceleration due to gravity होगी अच्छा नॉर्मल वाली जो acceleration due to gravity होती है उसकी direction हमें पता होता किस direction में होगी वह होगी यहां पर जो acceleration due to gravity नया effective बन रहा है वो किस direction में होगा E vector की direction में होगा अगर charge particle कैसा है positive है और E vector के just opposite होगा अगर charge particle कैसा है negative है यहां पर दिख रहा है na QE vector ठीक है Q positive होगा तो E vector की direction में जी effective है तो अब ऐसे questions में simple assume कर लो ना कि acceleration due to gravity इधर लग रही है जी effective की direction में बाकि जैसा भी motion आप gravitation के इसाब से सोच पा रहे हो ठीक है मालो E vector के parallel direction में motion दे दिया गया किसी particle को fake दिया गया electric field की direction में या उसके opposite direction में तो straight line में motion होगा just like acceleration due to gravity vertically downward है एक ball को उठाके ऐसे उपर fake देंगे तो क्या करेंगे यह उपर जाएगी नीचे आएगी similar kind of motion यहां पर भी होगा तो इस analogy का use कर दिया करेंगे direct questions इस तरह से कर सकते हैं ठीक है दूसरा case हो सकता है जहां पे actual में gravitational force को भी consider करना पड़े ठीक है उस case में देखो क्या होगा case 2 में जो net force होगा वो क्या लिखेंगे हम लोग net force will be equal to electrostatic force plus mg vector ठीक है और electrostatic force plus mg vector को net force को हम लोग क्या लिख सकते है mass into acceleration यहां से a vector कितना आ गया qe vector by m plus d vector अच्छा g vector always कैसा लेना है g vector जिसका magnitude पता है 9.8 यह 10 मदब जी और direction क्या है vertically downward direction electric field vector किसी भी direction में हो सकता तो question में जैसे भी given है यह वाला part आप निकालो तो e vector a vector की value को अब बोल दो कि नया जो g effective है मतलब इस नय situation में acceleration due to gravity जो लग रहा है वो particle पे कितना लग रहा है जी वेक्टर प्लस q e vector by m के बराबर तो यह vectors का addition करना पड़ेगा इसमें एक चीज़ और भी ध्यान रखने की है कि this is vector addition not not a scalar addition मतलब इसको number की तरह जोड नहीं सकते है तो बस vector addition करो जी एफेक्टिव जिस भी direction में आजाए मान लो कि अब आर्थ का जो वर्टिकली डाउनवर्ड वाला डिरेक्शन वैसा है तो विजुलाइज करने में भी असान रहेगा कि actually समझ पाऊगे की motion कैसा हो रहा है projectile के जैसा हो रहा है तो पैराबोलिक पाथ होगा and so on ठीक है तो इस चीज़ को यूज करेंगे problems के help से हमां कि problem में जब देखेंगे कि कैसे यूज करते हैं तो और better understanding होगी तो इस पर problem करते हैं यह problem आप देखो पहला और इसको अब यहां पर वीडियो को pause करो और खुछ से ट्राइब करो चीक है तो इस question को देख लेते हैं अगर try कर लिया तो इसमे एक positively charge particle है mass m charge q का इसको rest की condition से इसको छोड़ दिया गया rest की condition से initial velocity given है 0 इससे छोड़ा गया अब देख लेते हैं इस पर कौन-कौन से force लग रहे हैं ठीक है और uniform electric field of magnitude e determine the time taken vertically upward uniform electric field तो electric field vertically upward direction में particle charge particle जो है वो positively charge है मतलब एक force से उपर लग जाएगा qe के बरबर और दूसरा force mg वाला force downward direction में लग जाएगा इस तरह से लग गया अब उसके बाद देखो the time taken by particle to travel distance l if gravitational force is negligible तो first वाले case में तो यह बोल ला है कि smg को हटाई दो case 1 के लिए इस particle को उपर की तरफ उठा के देखो तो qe net force है और इस case में जो acceleration हो जाएगा हो क्या हो जाएगा net force which is qe by mass m इतने acceleration से l distance travel करना है तो अब सीधे uniform acceleration है तो सीधा लगा देते हैं second equation distance traveled l equal to ut plus half a t square यू 0 है तो half into ठीक है time taken निकालना है तो half a into t square आ गया यहां से t की value कितनी आ जाएगी 2l by a का under root और a की value उठा के यहां पर रख दो a की value qe by m रख दो 2m l by qe का under root इतना time लगेगा first वाले case में second वाले case में actually mg को भी consider करना है mg को भी consider करना है और question में given है mg is less than qe qe बड़ा है तो मतलब net force अभी किस direction में आएगा ऊपर की direction में आएगा और वो कितना होगा net force qe minus mg होगा qe minus mg और इसको क्या लिख देंगे हम लोग ma लिख देंगे इस case में यही जो expression तो same आएगा acceleration a मानते हुए t की value तो अभी भी कितनी रहेगी root of 2l by a a की जगे पे value हमें क्या डाल देनी qe by m minus g तो a की जगे पे यहां पे आजाएगा root of sorry root of 2l by a की जगे qe minus mg by m ऊपर m चला गया तो यहां से value आगई t की value root of 2lm by qe minus mg so this is our answer ठीक है नेक्स्ट प्रॉब्लम करते हैं यह fairly simple question था next problem यह देखो तो इस problem में देखो इस problem को थोड़ा सा revise करते हैं 11 खापार्ट वर्टिकल मोशन अंडर ग्राविटी अगर यहां पे कोई electric field वगएर नहीं होती है तो यह result सबको पता है ना कि जैसे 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 पार्टिकल यह जो है circular motion जो वर्टिकल प्लेन में कर रहा है जैसे जैसे बाडी उपर की तरफ जाती जाएगी इसकी speed कम होती जाएगी तो जैसे जैसे यह उपर जा रही है velocity will keep on decreasing और velocity के साथ साथ हम tension का भी निकाले ना तो tension भी क्या होता है करके tension सबसे कम होने के चांस कहा है सबसे उपर में और वहां पर जैसे जैसे आप उपर जाओगे वर्टिकली अबव उपर की तरफ जाओगे tension सबसे कम यहीं पर मिलेगी और सबसे आधा टेंचन नीचे मिलेगी तो नीचे वाले पॉइंट पर टी की value maximum मिल ली है ठीक है और उपर वाले पॉइंट पर यहां पर टी की value minimum मिल ली है यह तो तब होता है जब सिर्फ और सिर्फ gravitational force act कर रही होती मतलब कि अगर जी वेक्टर बेसिकली acceleration due to gravity जो है जिसको मैं जी वेक्टर बोला हूं वह downward direction में है तो जी वेक्टर के just opposite वाली साइड पर जब यह पार्टिकल पहुंच रहा था उस टाइम पर टेंशन मिनमम है अब इस केस में देखो क्या हो रहा है इस केस में इस पार्टिकल पर दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं वन इस mg which is acting downward and another one is qe जो की right की direction में लग रहा है horizontal electric field है तो अब इन दोनों का resultant जो होगा वो वेक्टर सम करके निकाल लो यह नीचे की तरफ इधर mg है और इधर qe है इन दोनों का resultant कुछ ऐसा अगर इसका मैं अंगल निकालना चाहूं जो यहां पर भी अंगल आ जाएगा थीटा तो अब मैं इस वाले राइट अंगल ट्रेंगल में बोलूंगा तो टान थीटा को क्या लिख सकता हूं टान थीटा कान भी रिटन एस qe by mg थीटा एकुल टू क्या अगया टान इंवर्स qe by mg अब देखो कि जो जिस टेरेक्शन में नीचे वाली इस वाले डेरेक्शन में जिस टेरेक्शन में रिज़टेंट पोर्स आया इस रिज़टेंट पोर्स आरे को हम क्या लिखेंगे मास में इनटू जी का effective vector, g effective vector तो basically इस वाली direction में g effective आ जाएगा तो आप नई situation में ऐसे सोचो ना कि art की gravitational field बदल गई है अब वो इस direction में हो गई है तो simple सी देखो जब art की gravitational field नीचे की तरफ थी तो tension बिलकुल उसके vertically above इस वाले point पे उपर था minimum था तो यहाँ पे अगर g effective vector इस direction में आ गया तो जो minimum tension आएगा वो देखो minimum tension इधर की तरफ पहीं होगा यहाँ पे जब particle ऐसे circle में गुमते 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 इस वाली जगे पे यहाँ पर पहुंच जाएगा अब वो कितना angle vertical के साथ बना रही है तो downward vertical के साथ यह भी बोला हूँ है downward vertical के साथ downward vertical के साथ एक angle तुम्हें से बोल सकते हो कि यह होगा और दूसरा angle बोल सकते हो इन दोनों में से कुछ भी सही होगा यहाँ पे देखो यह angle अगर ठीटा है तो this angle will also भी ठीटा ठीक है तो अब एक तरीके से तुम्हें मिल रहा है यह वाला angle मिल रहा है पाई माइनस ठीटा और ठीटा क्या है tan inverse qe by mg तो पाई माइनस में भी आ रहा है और दूसरी side से इधर से मिल रहा है पाई प्लस तो चार आप्शन में देखो पाई माइनस वाला तो एक भी नहीं है तो डी ऑप्शन इस बेसिकली करेक्ट यहां पर आगा डी ऑप्शन करेक्ट है नेक्स्ट प्रॉब्लम पर चलते हैं इस पर इस प्रॉब्लम को अगर अटेम्ट कर लिया हो तो एक बार इसका सुल्यूशन जो है देखते हैं जिसने आंसर निकाल लिया एक बार देखो लाज तक नाच हो रहा है आंसर वगरा कि नहीं हो रहा है तो सबसे पहला इसमें भी पिछले जैसा ही केस है कि एक तो ग्राविटेशनल फॉर्स लगेगी और बताया नहीं हुआ बट यह वाली जो दे रखी उससे पता लग रहा है कि कंपेरेबल है मतलब कि mg को अब इग्नोर नहीं कर सकते ठीक है तो एक तो फॉर्स लग रही है डाउनवर्ड डिरेक्शन में ग्राविटेशनल फॉर्स इधर की तरफ mg आ गया इनका रिजल्टेंट इधर की तरफ पहीं आ गया मान लो पिंग से बना ले थे हैं यह आ गया रिजल्टेंट का मागनिट्यूड अगर लिखो तो कितना लिख सकते हैं अंडर रूट ऑफ क्यूई का इसक्वेर विचिस रूट थी एमजी का इसक्व की बहार आ जाएगा तो रूट 3 का स्क्वेर कितना हो गया 3 प्लस mg का स्क्वेर 1 और mg तो बहार हम लई चुके हैं क्योंकि दोनों जगें यह रहा है तो इंट्व एमजी इक्वल टू कितना हो गया रूट 4 विच इस 2 mg 2 mg आ गया और इस आर को मैं लिख लूँ की मास की वालिव आ गई कितनी 2 इंटू जी के बराबर आ ऐसी आ गई ठीक है और डिरेक्शन भी पता लग गई यहां पर देखो कि इस इक्वल टू बेसिकली रूट 3 mg और यह हाइट जो है इस वाले राइट आंगल ट्रेंगल में देखो तो हाइट इस एमजी और बेस इस यहां से यह वालिव आ गई 30 अब हमें पता है कि एक नई एक्स एलेशन ड्यू टू ग्रैविटी आ गई है जो कि वर्टिकल के साथ यह तो हॉरिजॉंटल के साथ एंगल आया जो कि वर्टिकल के साथ कितना एंगल बना रही है 60 डिग्री ठीक है तो अब ऐसे देखो कि एक रेफरेंस बना लेते हैं सारा डाइग्राम सा यह वाली डेरेक्शन हो गई वर्टिकल यह वाली डेरेक्शन हो गई होरिजॉंटल और हमारे पास जो एफेक्टिव आक्सेलेशन ड्यू टू ग्रैविटी है वो वर्टिकल के साथ कितना एंगल बना रही है 60 डिग्री बना अग वर्टिकली डाउंवार डार डेरेक्शन है ओर पार्टिकल प्रोजेक्ट किया है उसको हमने एससे सीधा ऊपर कि तरफ कर दिया विद विलjaस्टी यू इसको ऐसे ऊपर कर दिया यू ठीक है अब इसका मोशन कैसा होगा ठोड़ा सा विज्वाइज यहां से भी या मैट से तो आप यहां से भी कर दोगे बेटर विजुलाइज करने के लिए क्योंकि पहले से हमने प्रोजेक्टाइल के खुब सारे केसे की हैं तो उसका सारा पता है तो उसमें क्या होता है अपनी के लिए अगर मैं ऐसे करना चाहूं कि इस पूरे फिगर को यहां पर देखो एक इंकलाइन प्लेन भी ऐसे बनाए हुआ है जो हॉरिजॉंटल के साथ कितना अंगल बनाता है 60 डिगरी बनाता है यह एंगल 60 डिगरी है तो अगर मैं इस पूरे सिस्टम को जस्ट अपने विजुलाइजेशन को बेटर करने के लिए कि सारी चीज़े मुझे अप सही तरीके से दिखाई पड़ने लग जाए मैं पूरे सिस्टम को रोटेट कर देता हूं बाए 60 डिगर सब्सक्राइब करना है यहां पर कुछ रोटेट नहीं करते हैं बस फिगर अपने एक तरह से तुम तुम घूम के देख रहे हैं तो अब जो नया एक्सेलेशन ड्यूटी ग्राविटी हमने ऐसे बना लिया कि यह हो गया टूजी ऐसे लग रहा है यह जो प्लेन है इस प्ले प्लेन के साथ कितना अंगल बनाएगा 30 बनाएगा तो अब पार्टिकल को तुमने एक तरह से बोल दिया कि यह 30 डिगरी अंगल पर यू स्पीड से फेक रहे हैं तो अब दिख रहा है कि इसकी प्रोजेक्टाइल कुछ इस तरह से बन जाएगी ऐसी प्रोजेक्टाइल पूछ रहा है कि इस प्लेन पर जाके हिट करेंगे मंतलर सेम होरिजॉंटल लेवल पर पहुंच रहा ना तो अब टाइम आफ फ्लाइट का फॉर्मूला लगा देते हैं विच तू यू साइन ठीटा बाई जी की जगे अब यहां पर क्या लगाएंगे जी एफेक्टिव ल टू जी तो यह सारे क्वेश्चन आप चाहते तो विल्कुल कानेमेटिक की बेसिक एक्वेशन लिख लिख के भी कर सकते थे बट एनलोजी का हेल्प अगर हम लोग लेंगे तो यह क्वेश्चन देखो सीधे सीधे तरीके से भी हो रहे हैं इसमें और कोई दिक्कत नहीं आ मैं बता दूं कि इस ग्राइब हो फिर से दिखते हैं इसको थीक है अब इसक्वेश्चन में क्या हो रहा है कि इलेक्ट्रों इगेटिव चार्ज तो एलेक्ट्रिक फिल्ड के ऑपोजिट डिरेक्षन में एक ऊपर की तरफ इसपर लग जा रहा है कि इतना लगेगा charge of electron small e multiplied by electric field capital E. इतना force लग रहा है, ठीक है? तो अगर acceleration लिखना चाहें, तो force divided by mass of electron small m. तो अब ये उपर की तरफ तो accelerated है, बट horizontal direction में इसका acceleration क्या है? अगर horizontal को x direction बोल दूमें, ऐसे उपर वाली direction y है positive और ये x है, तो a y is basically small e capital E by small m और a x equal to 0, मतलब horizontal direction में कोई acceleration नहीं है, तो आगे की तरफ horizontal direction में cross करने में कितनी distance travel कर रहा है, l distance travel कर रहा है, तो time कितना लगाएगा, time will be equal to distance traveled l by velocity, which is constant through the motion, कितना है उसकी horizontal velocity v naught, तो l by v naught time लगेगा इसको, अच्छा उतने time में देखो, velocity का vertical component या y component जो था basically 0 था, अब जब यहां से निकल रहा होगा, तो निकलते निकलते में देखो, horizontal वाला part तो change ही नहीं हुआ, that is v naught, vertical वाला part जरूर change हो गया, और यह value मान लो हो गई v y, ठीक है, तो अब हमें v y अगर निकलना है, तो हम लोग सीधा vertical direction में, first equation of motion लगा देखो, final velocity जो vertical direction में होगी, v y that will be equal to initial velocity, in vertical direction जो कि 0 है, plus acceleration along vertical direction, a y into time taken t, तो v y की value यहां से, अब सीधा substitute करके, a y की value यहां से, और t की value यहां से, small e, capital e, l by, m v naught के बरावर v y हो गया, अच्छा, यह दोनों vectors का, जो resultant है, उसी direction में velocity होगी, और उसी direction में particle निकलेगा, तो यहां पर हम देखें, तो यह v y वाला direction उपर की तरफ है, और यह जो resultant जा रहा है, जहां पर देखो arrow, यह resultant की direction में particle निकलेगा, net velocity के साथ, तो यहां पर इस वाले right angle, triangle में सीधा दिख रहा है, tan theta equal to v y by v naught, हमें theta ही निकालना था, तो हम सीधा आ जाएंगे, अब tan theta will be equal to v y by v naught, और v y by v naught करो, तो यहां से कितना आ गया, small e, capital e, l by m v naught का square, सो यहां से theta की value आ गई, tan inverse, tan inverse, small e, capital e, small l by m v naught का square, यह आ जाएगा आएंगे, clear है सबको, चलिए, एक last question, uniform electric field के अंदर, particle के motion पर, एक last question करते हैं, यह अब इसको भी करो, यह बढ़िया conceptual question है, तो इस question को अगर try किया, तो यह question अगर, बिल्कुल सही तरीके से आप नहीं करोगे, तो देखो करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं इसको, और उन में से सीधे तरीके बहुत छोटे भी होंगे, और लंबे तरीके भी आज़ेंगे, और अगर विल्कुल idea नहीं लगा, एकदम सही चीज strike नहीं गरी, तो हो सकता है कि हो अभी नहीं, ठीक है, मुश्किल करेगा, तो इसका एक simple तरीका कोई ढूनते हैं, करते हैं, देखो इसमें क्या हो रहा है, पहले situation को analyze करना जरूरी कि actual में हुआ क्या, ठीक है, दो पार्टिकल हैं, लेट से A and B, ठीक है, A की बात पहले कर लखें, तो मानलो, A जो है, जिसका mass M है, दोनों पार्टिकल का mass same है, और velocity same है, ठीक है, तो मानलो right-ward direction में, ये initial condition है, आई से लिख रहा हूँ, initial condition आई, इसकी right-ward direction में, इसकी velocity मानली, आई में V है, ठीक है, अच्छा, final condition में क्या है, बोल रहा है कि, इसकी speed जो है, वो half हो जाती, और velocity, अपनी original direction से, 60 degree turn कर जाता है, तो original direction जो horizontal वाली थी, उसको यहाँ पर बनाया, और उससे 60 degree turn करते वे, ऐसे, final velocity, जिसका magnitude V by 2 हो गया, पहले का half हो गया, ठीक है, convention के लिए मान लेते हैं, कि यह initial velocity जो थी, वो x direction में थी, और यह उपर वाली direction मानलो, y direction में जो ठीक है, अब आते हैं, B के लिए, ठीक है, तो B के लिए, initial and final ऐसे ही, अगर हम दो बनाया, तो B वाले की भी initial velocity तो वही है, same है, initial conditions are same, initial velocity V है, x direction में, भी नॉट लिख दिया हमने पर ही, इसको V ही लेते हैं, ठीक है, final में बोल रहा है कि, it has turned to 60 degrees, तो, अब x की जगे, final y direction में हो गया, अच्छा, कितनी proportion में change होई, वही चीज़ हमें निकालना है, basically velocity, final, जो है, B की, divided by, जो initial वाली है, ठीक है, तो वह मान लेते हैं कि, V dash होगी, तो हमें V dash by V निकालना, basically है, रेशियो या proportion निकालना है, और यह direction जो है, initial वाले का 90 degree अंगल है, अब इसको कैसे solve करें, कैसे solve करें, एक और तरीका देखो, कि, जो force है, वो जो भी चीज, electrostatic force जो दोनों पर लग रही है, वो different amount की लग रही है, masses, सब के क्या है, same है, masses same है, बट force अलग है, तो acceleration भी अलग लगाएगा, ठीक है, तो kinematics वाले, तरीके की जगे, इसका मतलब फाइनल मोमेंटम में वही चेंज करा रहा है, क्योंकि हमें देखो, initial and final velocities के बारे में कुछ की information है, तो final velocity, initial velocities के बारे में information पता है, तो इसका मतलब फाइनल मोमेंटम और initial momentum के बारे में भी information पता है, तो मैं अगर first वाले के लिए impulse momentum theorem लिखो, that means, let's say electric field vector, e vector है, यहाँ पर लग रहा, तो first वाले पर जो force लग रहा है, that is, q times e1 vector, e vector, sorry, q1 लिखना चाहिए, first वाले पर जो charge हो कितना q1 है, q1 times e vector, यह हो गया force, into time taken, into time taken, यह हो गया net impulse, और net impulse will be equal to change in momentum, momentum, अच्छा, momentum में change लिखना है, तो final minus initial लिखे, तो mass तो देखो, m ले लो, अगर मैं a के लिए लिख रहा हूं, a के लिए लिख रहा हूं यह, तो mass m हो गया, और final velocity अब vector की form में लिख लेते हैं, i cap, j cap, तो final जो है, a की velocity का vector जो जाएगा, देखो, यह angle 60 degree है, तो final velocity vector जो हो जाएगा, वो v by 2 sin 60 j cap, v by 2 cos 60 i cap, तो v by 2 cos 60 हो गया, v by 4, तो v by 4 i cap, plus root c v by 4 j cap, यह हो गई final velocity, तो mass into final velocity, minus initial velocity, यह होगा, change in momentum, तो initial velocity vector को लिखोगे, तो कद देखो, y direction में कुछ भी नहीं है, x direction में v है, तो minus v i cap, ऐसे लिख लिए, ठीक है, इसी को अगर मैं, ऐसे लिखोँ, तो q1 e vector into time taken t, equal to, v by 4 minus v i cap, तो minus, 3 by 4, mv i cap, ऐसे हो गया, plus, root 3 by 4, mv j cap, इसको बोल देते हैं, equation number 1, यही same impulse momentum की theorem, हम लोग लिख लेते हैं, second वाले, b वाले के लिए, तो उस पे जो force लग रहा हो, कितना लग रहा है, q2 लग रहा है, q2 into e vector into time taken, net impulse, equal to final momentum, minus initial momentum, अच्छा, final momentum में क्या हो जाएगा, तो एक पार्ट आगया, final momentum तो आगया, plus mv dash into j cap, यह हो गया final, minus initial करना है, तो initial वाले में कितना आजाएगा, mv into i cap, x direction में velocity, तो minus mv i cap, यह हो गया, यह हो गया equation number 2, अच्छा, इससे क्या solve करेंगा हैं, देखो, लंबा तरीका, कुछ भी confusion हुई, और सीधा clarity के साथ, नहीं दिखी वो चीज, तो बहुत लंबा चले जाओगे, यह question लगेगा, कि यह कहां जाएगा, इससे क्या करेंगा, ठीक है, और बिल्कुल, सही तरीके से सोचो, देखो, vector की एक simple चीज है, लेफ्ट हैंड साइड पे, दोनों equation में, जो भी मैंने लिखा हुआ है, q1, e vector into t, और यहां पे, q2, e vector into t, यह ultimately, जो हैं, यह e vector की direction में ही तो होने हैं, तो मैं right hand side का बोलूं, यह part और यह part, यह अगर left hand side पे, दो parallel vectors हैं, magnitude, q1, q2 के अलग हैं, तो इसका मतलब हो सकता है, कि दो जो arrows आ रहे हैं, उनकी length अलग हो, बट यह दोनों parallel vectors हैं, अगर parallel vectors हैं, तो यह x axis के साथ, जो angle बनाएंगे, वो चाहे first वाले vector का, low right hand side या second वाले vector का, वो same होना चीज़िए, ठीक है, और x axis के साथ, angle क्या कोई भी vector बनाएगा, अगर मैं यह r vector लिख रहा हूँ, तो इसका एक x component होगा, ठीक है, और एक y component होगा, तो मैं ऐसे लिखता हूँ ना, r vector को, x component rx into i cap, plus ry into j cap, तो basically अगर theta सेम है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, कि j cap का coefficient by i cap का coefficient, यह part जो होगा, यह दोनों ही vectors के लिए, दोनों ही equation, first and second के लिए, जो right and side में चीज़ लिखी हुए है, वो same होनी चीज़ है, because theta क्या है, same है, same direction के vectors है, तो बस इतना ही part हम लोग use करेंगे, और यह question, पटाक से हो जाएगा, तो यहाँ पर देखो, root 3 by 4 mv, divided by minus of 3 by 4 mv, mv से mv पूरा cancel हो रहा है, 4 से 4 पूरा cancel हो रहा है, बच के आ रहा है, root 3 by 3, which is again minus 1 by root 3, so minus 1 by root 3, equal to, second वाली equation का देखो, mv dash divided by minus mv, m से m cancel हो गया, minus 1 बचा, और बचा कितना v dash by v, तो यहाँ पर हमसे ratio ही तो पूछा गया था, v dash by v कितना होगा, तो v dash by v की value आ गई, किस ratio में जो है velocity change हो जाएगी, 1 by root 3 के ratio में velocity change हो जाएगी, answer यहाँ पर आ गया, ठीक है, तो यह थोड़ा सा tricky question था, मतलब कम time में काम करने के लिए, तो यह थोड़ा सा tricky था, next topic जो हमारा है, वो है electric field line का, ठीक है, तो field line का क्या concept होता है, field line basically, एक space के अंदर एक hypothetical arrangement है, lines का, hypothetical lines, real में कोई line में नहीं होती, एक hypothetical arrangement है, जिससे हम एक comparative idea ले सके, अंदाज़े से एक जगे के दूसरे जगे की field का एक अंदाज़ा ले सके हैंना, कि यहाँ पे अगर मैं charge रखूँगा, तो कम force लगेगा, या ज्याद है force लगेगा, as compared to दूसरी जगे पे, absolute में कुछ idea भी नहीं होता है, field line से, exactly तुम यह नहीं बता सकते है, field line देखके, कि यहाँ पे force कितना लगेगा, अगर मैं charge को रख देगी, जैसा field exactly सब कुछ बता देगी, कि अगर मुझे exactly इस point पे field पता हो, तो सब पता लग जाएगा, कि force वगेरा कितना लगेगा, बट field line से हम सरफ comparison draw कर सकते हैं, ठीक है, तो comparison करने का एक tool है, hypothetical lines का tool है, जो lines क्या बताती है, electric field के बारे में information, और field जो है, vector quantity है, तो इसके बारे में दो ही information है, vector के पास क्या होती, दो information, one is called magnitude, and another direction, तो यह दो information को, वो line के थूँ कैसे हम लोग बनाते हैं, वो ज़रा देखो यहां पर, ठीक है, तो जैसे electric field lines को, मैंने इस तरह से बना दिया, ऐसे line मानलो, random से ऐसे बना दी है, ठीक है, अभी electric field lines क्या बता रही है, तो मैं दो point choose कर लूँ, P and Q, तो electric field lines की density, close है, density बहुत high है, तो हमने इस तरह से बनाये हुआ है, कि हम बोलते हैं कि, वहाँ पर electric field की intensity क्या है, या magnitude जो है, वो बड़ा है, तो जितना पास-पास होंगी lines, उतना ही ज़्यादे magnitude, that means, intensity of the electric field lines, या magnitude of the electric field lines, is directly proportional to the density of electric field lines, दूसरा चीज, और वो tangent की direction जो होगी, यहाँ पर जैसे यहाँ पर इस वाले point पर गया, ऐसे tangent बना दी, इस tangent की direction यह बताएगी, कि यहाँ पर electric field direction क्या होगी, मतलब यहाँ पर इसी जगे पर अगर मैं चार्ज पार्टिकल लग दूँ, प्लस वन कूलम का, तो इस पर जो force लगेगी, इसी tangent line के लोंग लगेगी, अच्छा अब tangent line में देखो, एक right में ऐसे बन सकता था, direction एक left में ऐसे बन सकता था, तो वो कौन सी direction होगी, इसलिए feed line में हम लोग हमेशा arrow भी लगा थे हैं, तो अब tangent बनाने के बाद, हम वो वाला tangent की line को चूज करेंगे, फिल्ड की direction के लिए, जिदर की तरफ arrow जा रहा होगा, तो इस वाली direction में electric field की direction होगी, ठीक है, तो अब दो information field की होती है, वो देखो हमने lines के थूँ ऐसे दिखाना चालू कर दिया, लेकिन क्या इस line से यह बता पा रहे हैं कि यहाँ पर कितनी होगी field है, नहीं, बस दो जगे का comparison draw कर पा रहे हैं कि यह जैसे यह P and Q point ले लिए, यहाँ भी P पर lines दूर-दूर हैं, तो वहाँ पर field की intensity कम होगी, बस इतना ही पता लगा सकते हैं, ठीक है, जो आपकी definition का part होगे, density of field lines is proportional to magnitude of electric field, and tangent at electric field line represents the direction of electric field, ठीक है, यह दोनों तो same होगे, और next, एक एक करके हम discuss करते जाते हैं, third field line की property कि है, कि electric field lines never cross each other, यह intersect इसे कर हैं, कभी intersect नहीं करते हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं, अब इसको हम लोग प्रूफ कर सकते हैं, through contradiction, कि मान लोग करते होंगे, तो मान लिए अगर यहां पर ऐसे cut कर रहे हैं, तो अच्छा, किसी भी electric field line के point पे, हम लोग को field की direction निकाल लिए होती ही, तो हम क्या करते हैं, tangent बनाते हैं, मैं प्लस वन कूलम के चार्ज को रखों, तो जिदर field की direction उधर ही force लगेगा, अब यहां तो दो direction आ रहे हैं, कि क्या दो direction में force लगेगा, net force तो नहीं लग सकता, तो इसका मतलब ऐसा situation भी नहीं हो सकती, clear है बात, next property जो है, next property है कि electric field lines never form a close loop, क्यों होता है ऐसा है, क्योंकि electric field, मनला आगे हम लोग पढ़ेंगे, कि एक special type of electric field भी होती है, जब electromagnetic induction chapter पढ़ेंगे, EMI chapter, तो हाँ पर देखेंगे, एक अलग type की electric field होती है, special electric field, उसमें वो ऐसा हो भी सकता है, close loop बना भी सकता है, पर नॉर्मल electric field lines never form a close loop, ऐसे close loop पे नहीं जा सकते हैं, क्योंकि conservative force field होती है, और conservative force field कोई भी तरह की हो, ठीक है, चाहिए gravitational भी ले लो, कोई भी ले लो, वो कभी भी close loop नहीं बनाएंगे, logical इसका explanation कैसे दे सकते हैं, माल लो एक charge particle पकड़ा, इसको पकड़ के बहुत धीरे-धीरे, धीरे-धीरे मतलब कि इसकी kinetic energy में without change करे, माल लेते हैं, इसमें भी वही है contradiction के थूँ ही चर रहे है, माल लिया कि चलो field line ये close loop बन दिया, ठीक है, तो अब इसी field पे, इसी line पे चलाते हुए मैं लेके आऊँगा, अगर slowly चलाते हुए लेके आऊँगा, तो electrostatic force तो tangent की direction में ही है, और इसका path भी उसी direction में है, तो मतलब हम force भी F, E भी इसी direction में लगा रहे हैं, और small-small displacement भी DR भी उसी direction में दे रहे हैं, तो for any small displacement, the work done by electrostatic force, DW electrostatic force जो होगा, वो क्या हो जाएगा, सीधा FE multiplied by DR हो जाएगा, है ना, क्योंकि बीच के angle तो 0 ही है, अच्छा, FE multiplied by DR, मतलब positive positive ही quantity आ रही है, चोटे-चोटे bits में हम सर्फ positive work करते चले जाएगा, सर्फ positive, तो मतलब मैं एक point से चलके, गुमा गुमा के वहीं पहुंच जाओ, तो इस बीच में conservative force अगर है ये, तो work done तो 0 करना चाहिए, क्योंकि conservative field की जो है, हमने definition नहीं पड़ी थी, कि अगर हम उसमें loop पे चलके चले आए, conservative field में, तो work done क्या होना चाहिए, 0, मतलब ये चीज़ पड़ी ना, कि conservative force अगर है, तो conservative force का work done path independent होता है, एक जगे से दूसरे जगे जाने में, किसी भी रस्ते से से रहता है, दूसरी चीज़, जहां से शुरू किया तुमने वहीं पर वापस पहुंच जाओ, जैसे gravitational है, ये एक ball को उठाया, उचाला, फेका, और ये ball जब वापस तुमारे हाथ में आएगी तब तक, टोटल work done by gravitational force क्या होगा, जीरो ही होगा, यहां पर भी होना तो वहीं चाहिए था, विगाज इट से conservative force field है, और conservative field अगर है, ये जीरो होना चाहिए था, बट इस case में हमने प्रूव कर दिया, कि अगर ये lines ऐसे होती ही लूप की फॉर्म में, तो हम जोग दिखा रहे हैं कि actually work done में जीरो आता नहीं, तो फिर contradiction हो गई ना, तो contradiction हो गई तो हमारा assumption ही गलत है, और assumption क्या था हमारा, ये भई लाइन जो loop है, वो बनेगा, तो इसका मतलब loop नहीं बनेगा, clear है, अच्छा, एक और important इसमें, कि electric field lines जो होती है, वो conducting material के अंदर absent होती है, तो ये important है, इसको आगे हम लोग इतनी बार यूज़ कर चुके होंगे, कि ये याद करने में कोई दिक्तत नहीं रहेगी, कोई भी conducting material ले लिया, इसके अंदर क्या होता है, कि free electrons होता है, conducting material में बहुत सारे free electrons है, मतर्ज़ जो atom को छोड़ चुके हैं, तैर रहे हैं वहाँ से, तो अगर इसके अंदर मैं कोई external field establish कर लेता हूँ, जो electrons है, negatively charged, वो field की direction के opposite, मैं मान लो, कुछ external field right में लगा भी दूँए, तो ये external electric field के opposite direction में, चुकि negatively charged है, वो accelerate हो जाएंगे, उन पर force लगेगा, तो field के opposite direction में ऐसे negative charge ही कठा होने लग जाएंगे, तो obviously right hand side पर positive भी कठा होने लग जाएंगे, टोटल तो 0 ही है, तो अब इस process को हम लोग क्या बोलते हैं, इंडक्शन, ये इंडक्शन जब होगा, तो अब उसकी वज़े से देखो क्या फरक पड़ेगा, एक external तो ये ये है, बाकि देखो यहाँ पर इस side में, right hand side के positive charge, यहाँ पर बीच में, left की तरफ field क्रिएट करेंगे, और ये negative charge भी left की तरफ field क्रिएट करेंगे, तो एक induced electric field क्रिएट हो जाएगी, जो कि किदर है, towards the left, बन्दर external के external field के just opposite है, और जैसे जैसे charges का distribution, मतलब ये polarization या जो भी बोलो आप फैल ना, positive इदर, negative इदर, ये जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, induced electric field बढ़ती जाएगी, और ये process कब तक चलती रहेगी, जब तक net electric field 0 लागा, that means, जो induced electric field है, उसका vector, external electric field के vector के negative के ना बराबर होगा, क्योंकि जैसे ही दोनों एक दूसरे के negative होएगे, net 0 होगा, और अब फिर electron, जो भी free electron और बचे हैं, उन पर force लगना बंद हो जाएगा, तो वो कहीं move नहीं करेंगे, ठीक है, तब तक ये movement चलता रहेगा, तो actual में ये story बनाने में तो बहुत time लगा, इतना ये होगा, फिर ये होगा, बट real life में क्या होता, ये सारा electrons का movement इधर से उधर, एकदम spontaneous process है, तुरंथ हो जाता है, एकदम से, तो इसका मतलब की electric field, inside, conductor जो होती है, वो ही always क्या होती है, जहां पर कोई field ही नहीं है, वहाँ पर line कैसे होगी, line कुछ भी है, इसका मतलब वहाँ पर field है, तो line भी नहीं हो सकती, क्योंकि field ही नहीं होती है, बात clear है, चीक, दूसरा एक जो होता है, electric field lines जो होती हैं, किसी conductor के अंदर तो नहीं हो सकती है, बाहर तो हो सकती हैं, लेकिन बाहर से भी अगर field line आ रही हैं, या field line निकल रही हैं आसे, तो just surface पे जब वो hit करेंगी ना, तो perpendicular होंगी, just at the surface, कोई conductor ऐसे दे दिया ना मैंने, तो इसमें देखो, दो case बनाए हुए हैं, जिसमें second case में, क्या है कि field lines यहां से ऐसे कुछ angle पे, मतलब surface यह हो गई, उसके साथ ऐसे कुछ theta angle पे निकल रही हैं, यह theta सिर्फ और सिर्फ कितना हो सकता, 90 हो सकता है, क्यों? इसका भी reason भही है, कि just surface ओले point पे, अगर tangent की direction में, अगर field इस direction में होती, यह इदर की तरफ होती, तो उसका एक component ऐसे आ जाता है, यह tangential, और अगर surface के along, कुछ component आ भी जाता, तो यह बात पक्ती है, कि surface पे जो charge है, conductor की surface पे जो charge है, वो फिर से इदर उदर भागने लग जाते है, field के opposite direction में, और वो भाग भाग के करते क्या, जो tangential field है, उसको पहले zero करते हैं, अपने charge इदर उदर, कहीं न कहीं वो भूम घाम के इस तरह से setup बना लेते, कि वो जो tangent के along की field है, उसको zero कर दो, तो वो यह काम कर सकते थे, लेकिन perpendicular वाली field को कुछ कर नहीं सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए जो field line होगी, वो किसी भी conductor पर always कैसी आके hit करेगी, perpendicular, अच्छा, एक और basic point होता है, ठीक है, कि अगर कोई field line है, अना, electric field lines, यहाँ देख लो, electric field lines जो है, वो emerge करती है positive charge से, और terminate करती है negative charge, यह बड़ा common sense वाली बात होगी, positive charge के just बगल में, यहाँ पर plus one coulomb का charge रखो, इस पर force जो लग रही हो, किस direction में लग रही है, यह रिपल्शन की वज़े से बाहर की तरफ, अच्छ, जिस direction में force लग रही है, वन कूलम के charge पर वही दो electric field की direction है, electric field की direction के लोग ही तो भाई arrow बनाऊगे, तो positive charge से arrow निकलना चाहिए, negative में, एंटर करना चाहिए, simple है, ठीक है, अब एक question करो, जो आच्छ, जेई में आया हुआ है, यह question भी जेई में आया हुआ है, conducting इस प्यार है, उसके लिए 4 ऐसी line बना दी, देखो कौन सी possible है, कौन सा हो सकता है, तो इसमें से rejection method से हम लोग करना चालू करें, अगर इस question को करें, तो simple साय देखो, first वाली field line जो है न, वो अंदर ही enter कर गई, तो यह बताया था कि, conducting body के अंदर में, कोई field line नहीं जा सकती, तो first वाली तो इसलिए गलत हो गई, fourth वाले में भी यही गलती आ रही है, कि अंदर ही चली जा रही है, अब बची second and third, इन दो में से देखो, यह जो conducting sphere है, spherical दिया हुआ है, अगर यह सीधी line विल्कुल सीधी सीधी चलती चली गई, तो इस वाले point पर यह बात पक्की है, कि अगर मैं surface का tangent बनाऊँगा, तो उसके साथ यह angle जो बन रहा है, वो 90 डिग्री तो नहीं बन रहा, मतलब surface में perpendicular तो नहीं हिट कर रही, यह वाली third वाली line देखो, थोड़ी सी angle turn हुआ है, तो यह angle 90 हो सकता है, यह angle 90 हो सकता है, तो चेकेंड में तो पक्का ही दिख रहा है, तो most appropriate answer, बिल्कुल इसी तरह का figure actually यहीं में भी था, तो most appropriate answer जो है, closely बिल्कुल 3 वाला लग रहा है, तो possible answer 3 हो सकता है, यहां पर पेंडिकुलर में surface के परपेंडिकुलर आके, फिल लाइन टेच कर रही है, यह हिट कर रही है, अच्छा, अब कुछ special cases ले लेते हैं, कुछ तरह की cases जिसमें field line हम लोग कैसे बनाते हैं, तो field line का जैसे point charge की वज़े से ले लेते हैं, और मानलो 2 point charge ले ले लेंगे उसकी वज़े से कैसे बने लेंगे, तो इसमें point charge का पहला case लो, तो field line due to various charge distribution जिसमें पहला वाला ले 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 हैं हम लो, point charge, positive charge कर लेगे लोगे तो उसकी वज़े से क्या हो जाएगा, field line से बाहर की तरफ निकलेंगी, और सब यह radially symmetrical तरीके से बाहर निकलेंगी, क्योंकि हमें तो पता ही है ना कि r distance पे, point charge से r distance पे इधर की तरफ r vector की डिरेक्शन में, r vector की तरफ r vector की ही direction में, जो field का formula होता है मारा या expression होता है, q by r square into r kappa, ऐसे लिखते हो ना, तो जिदर की तरफ तुमारा radius vector उदर की तरफ field line होनी थी, तो direction इससे हो गया, और बाकी r की value अगर constant है, तो तुम किदर की तरफ भी बढ़ो, मैं इधर बढ़ूं, यह इधर बढ़ूं, अगर charge particle से 2 cm दूर जा रहा हूं, तो point से किसी भी direction में जाओं, basically एक square की पूरी surface पर कहीं पर भी रहा हूं, हर जगे field क्या होनी चाहिए, same होनी चाहिए, तो एक point से हर एक possible direction में field line जा रही है, और सब के बीच में spacing कैसी है, same है uniform, तो कुछ इस तरह की field line हो जाएगी, negative के लिए होगा, तो बस यही हो जाएगा, फरक arrow का फरक हो जाएगा, तो अब इसमें क्या होगा, positive से field line निकलेंगी, negative में एंटर करेंगी, बीच में कहीं पर भी आओ, बीच में ज्वाइन करने लिए लाइन तो देखो positive से negative की तरह है, यहां पर positive से निकली बहार जा रही है, तो दूर जा रही है, अब मालों, दो same nature के charge ले लिए, positive positive ले लिया, यह negative negative ले लिया, तब कैसा होगा, तो देखो इस तरह का कुछ होगा, दो positive ले लिए, बिल्कुल uniform, इसमें symmetrical मैंने रखा, non-symmetrical होगा, तो भी एक style same होगी, है ना, बस थोड़ा सा होगा कि एक का effect का region बढ़ जाएगा, इसमें क्याद है, वो field लाइन ऐसे positive से निकल रही है, बाहर जा रही है, बीच में एक खाली जगे भी है, यहां पे है, वो खाली जगे क्या बता रही है, जिसको हम बोलते है, null point, that means, जहां पे field की value क्या हो जाए 0 हो जाए, तो यहां पे अगर दोनों charges basically same magnitude के है, तो mid point पे एक जगे ऐसी आएगी ना, जहां पे electric field की value क्या है, 0 है, तो इस तरह के space में वो दिख रहा है कि यहां पे कहीं 0 भी है, तो इस तरह का कुछ situation बनेगा, ठीक है, तो यह cases कर लिए, हम लोगों ने, और बाकी जो है, इस पे एक question और करते हैं, जो जेई में पूछा गया है, वो भी जेई का पूछा हुआ question करते हैं, देखो इस question को करो, तो मेरे ख्याल से यह भी कर लिया होगा question, यह straight forward simple question था, इसमें भी वही rejection method अपनाना चालू करो, सबसे पहले तो देखो loop कहां पे बन रहा है, option B में option D में देखो, बहुत सारे loop बना रखे हैं भी खता में, electric field line ऐसी नहीं हो सकती, ठीक है, अच्छा, अब loop नहीं है कि इसमें A में नहीं है और C में नहीं है, ठीक है, इन दो में हमें चेक करना है, ठीक है, तो इन दो में एक चीज़ देखो, मिल रहा है कि बीच में center वाले point पे zero field वाला भी है, अना तो वो भी होना ही चाहिए, अब किस तरीके से देखें, तो कहीं ने कहीं, एक differentiating factor में देखना पड़ेगा, तो ऐसे मान लो, equilateral triangle की vertices पे, same charges रख दिये, हमें Q, यहाँ पे Q है, यहाँ पे Q है, और यहाँ पे Q है, अच्छा, मैं इन दोनों को join करने वाली line के बीच में midpoint पह जाता हूँ, कोई भी दो charge को join करने वाली line के midpoint पह यहाँ पहुंचे हूँ, जो कि basically, इस वाले small Q charge के perpendicular का foot भी होगा, इस midpoint पे, यह वाला Q charge इधर की तरफ field लगाएगा, और यह वाला Q charge इधर की तरफ field लगाएगा, और दोनों same amount में लगाएगे, तो basically, यह दोनों तो cancel होगे, तो इस charge की वज़े से, और इस charge की वज़े से, मिला के तो cancel होगे, बट यह वाला point charge है, इसकी वज़े से field होगी, और इसकी तो मतलब इस वाले रीजन के आसपास यहां पर बेस में जो मिड़ पॉइंट है इस रीजन के आसपास में जो फील्ड लाइन की डिरेक्शन होनी चाहिए वह आलमोस नीचे की तरफ होनी चाहिए अब वह चीज देखो यहां पर नहीं है ए में दुनों को जोइन करने वाली लाइन के लॉंग ही बनाया हुआ है जबकि सी में इस वाले पॉइंट पर देखो बीच में कहीं पर यहां पर आके इस बीच वाले पॉइंट पर देखो फील्ड लाइन सड़नली यह से नीचे की तरफ शाप लिटान हो गई है इसका मतलब देखो किसी ने एक छोटी ने कोई ने कोई छोटी चीज मिल जाएगी जिससे आक्चली सारे हो जाएंगे तो आज की क्लास से आप लोग को यह सारे टॉपिक्स आई हो समझ में आयोंगे प्रॉब्लम अच्छे लगे होंगे